हलो फ्रांस कैसे हैं आप भड़िया मस्त रहिए क्योंकि आपके फैवरिट सितारे फिर से कमबैक कर रहे हैं टीवी पर बड़े पॉडक्शन के साथ बड़ी बैस्ट कहानी के साथ और एक नए लुक में जहां फैंस उन्हें देखना चाहते हैं और जो वो भी अपने लुक को देख कर जो हैं बहुत ज़्यादा खुश हो रही है ऐसे में मैं बात कर रही हूँ सुंबल तौकेन खान की जिन्हें सबसे ज़्यादा पॉपलिटी एक ता कपूर के शोग नहीं बलकि गुल खान के शो इमली से मिली ऐसे में जो है उन्हें इमली के नाम से पहचान मिली घर घर में लोग उन्हें जंगली इमली गाओ की इमली गवार इमली इन सब नामों से बुलाते थे और प्यार से बुलाते थे और प्यार भी देते थे ऐसे में सुम्बूल को सुम्बूल के नाम से नहीं जो सीरियल में नाम मिला उस नाम से पहचान मिली थी घर घर में फिर सुम्बूल उतरी रियालिटी शो बिग बॉस में जहां पे सुम्बूल ने अपने नाम के जंडे माँ पर गाड़े या कहें कि घर घर में फिर जो है सुम्बुल के नाम की चर्चाएं होने लगी इमली को सब धीरे धीरे भूल गए और सिर्फ जुबा पे हुआ सुम्बुल सुम्बुल जहां पे जो उनका डायलोग ता ये फायर और आज भी उनका ये डायलोग चल रहा है ऐसे में जो है उनकी काफी ज़्यादा चर्चाएं रही चाहिए उनकी पर्सनल लाइफ को लेकर हूँ या उनकी जो है शो को लेकर हूँ ऐसे में उनसे पूछा गया था कुछ टाइम पहले कि माम आप डेली शॉप शो में आएंगी तो ऐसे में उनकी कहा मैं डेली शॉप शो नहीं करूँगी मैं जो है कुछ हटकर करना चाहते हूँ ऐसे में या तो नोने अपने फैंस को जो है बताया नहीं था या वो खुद भी कन्फरम नहीं थी ऐसे में वो रेडियो पे भी नजर आई म्यूजिक वीडियो में भी नजर आई बिग बॉस में भी नजर आई और आप जो है सोनी टीवी पर नजर आने वाली है काव्या एक जजबा एक जुनूम जहां पे वो एक अधिकारी का रोल कर रही है जब उनका फर्स्ट प्रोमो आया था जिसमें वो अधिकारी लुक में नजर आई थी तो किसी ने बोला था अभी तक पढ़ाई पूरी नहीं की है और अधिकारी बन रही है तो ऐसे में ये न्यूस काफी वारल हुई है उन्हें ट्रोल भी किया गया ऐसे में सुंबुल ने अपनी शोशल मीडिया के थूँ अपने चहाने वालों और जिन्हें जो है इस मैसिस को वारल किया कि जो है अभी पढ़ाई पूरी नहीं की और अधिकारी का रोल कर रही है तो ऐसे में उन्होंने कहा जब शो में कोई हत्यारा होता है जब कोई हत्यारे का शो में या हत्यारे का सीन शोट करता है तो क्या वो सच में हत्यारा हो जाता है तो मैं जो हूँ इस में अधिकारी का रोल कर रही हूँ क्या मैं सच में अधिकारी हो गई हूँ मैं गाओ की इमली का रोल किया क्या मैं सच में ही गाओ की इमली हो गई उनका कहने का अंदाजा मुझे बहुत प्यारा लगा था और यकीनत मान ये उनके एक कमेंट से जो है सभी ट्रोलर चुप बैट गए कई लोग दिल से देखते हैं कि किसी सोतन को जो है नफरत करने लगते हैं वह उन्हें रोल दिया गया वो रियल में सोतन नहीं है ऐसे में जो है फिर कल उनके शो का नया प्रोमो आया जिसमें पूरी कहानी समझ में आ गई थोड़ा सा मुझे अच्छा नहीं लगा क्योंकि शो में पूरी कहानी को दर्शा दिया ऐसे में शो की पूरी कहानी को दर्शा कर फिर जो है फैंस टीवी पर न देखकर सिर्फ जो है ओटीटी वगेरा पर देख लेंगे वो भी थोड़ा थोड़ा ऐसे में कहानी अच्छी लगी थी जब फर्स्ट प्रोमो आया था हम आपकी मदद किस पर कार कर सकते हैं अगर आपने देखा होगा और फिर दूसरा प्रोमो आया जहां पे उन्हीं का फ्योंसी या पती जो बना हुआ है वो अपनी वाइफ को आगे बढ़ते हुए तो देखना चाहता है लेकिन खुद उसके पीछे खड़े होते हुए मजबूरी में भी नहीं चाहेगा ऐसे में उनका कोई दोस्त बच्पन का बताता है कि जब तुम इतने बड़े ओदे पे हो तो बड़े बड़े फैसले बड़े ये सवाल तुम्हारे सामने आएंगी तो क्या वो आगे बढ़ने के लिए अपने पती अपने पार्टनर का साथ छोड़ देंगी या फिर जो है कुछ ऐसा दिखाएंगे कि अपने पती के अपने पार्टनर के सपोर्ट के लिए जो है वो उनके साथ चुपचाप खड़ी रहे तो ऐसे में जो है कहानी थोड़ा सा अजीब लगी है क्योंकि प्रोमो इन लोगों ने दिखा दिया लेकिन कल राज से जो है सुंबुल तोकिन खांट ट्वीटर पे काफी जादा ट्रेंड हो रही है सुनने में आ रहा है जैसे जैसे ये शो की कहानी आगे बढ़ेगी और सुंबुल का लुक चेंज हो जाएगा ये शो कथा को रिप्लेस कर सकता है क्योंकि कथा में जो कहानी चल रही है वो हैपी एंडिंग की तरफ हो रही है और जो है सेप्टेंबर के फर्स्ट ये सैकिंड वीक में ये शो सुरू हो जाएगा तो ऐसे में आपको क्या लगता है सोनी पर ये कहानी देखने के लिए क्या फैंस जाएगे क्या इसकी ट्यार पी अच्छी निकल कर आएगी क्या फेश सुंबुल कम ट्यार पी के कारण पोजिसन में डाउन हो जाएगी या फिर वहाँ पे भी अपने जंडे गाड़ेंगे कमेंट करके जुरू बताईए बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है